हेलो दोस्तों, Jeet Academy 247 में आप सभी का स्वागत है और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Weekly Current Affairs MCQ questions की। यह दिसंबर 2020 का थर्ड वीक है जिसमें मैं 85 प्लस MCQ डिस्कस करूंगा जो कि ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो चलिए देर न करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए देखते हैं कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सबसे पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है स्क्रीन पे, Export Import Bank of India Exim Bank has extended a 448 million dollar line of credit LOC for various infrastructure projects in which countries. यानी कि सवाल है कि Export Import Bank of India जो है इसने किस देश में विभिन्न बुनियादी ढांचा परियोजनाओं के लिए 448 million dollar line of credit का विस्तार किया है। तो इसका राइट आंसर जो बनता है दोस्तों वो है आपका उज्बेकिस्तान के साथ। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which bank has launched a three in one account which includes savings, trading and demat. यानी कि किस बैंक ने थ्री इन वन खाता शुरू किया है जिसमें बचत, trending और, अ, ट्रेडिंग और डीमैट शामिल है। तो राइट आंसर इसका जो बनता है वो है आपका E S F B bank. चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। अगला जो प्रश्न है, Reserve Bank of India has elevated 3 chief general manager as executive directors with effect from December 11. What is the name of him? यानी कि भारतीय रिजर्व बैंक ने 3 मुख्य महाप्रबंधकों को, अ, 11 दिसंबर से कार्यकारी निदेशक के रूप में पनो-, पदोन्नत किया है। उनका नाम क्या है? तो देखिए 3 व्यक्ति हैं इसमें, एक हैं आर सुब्रमण्यम जी, दूसरे हैं रोहित जैन और तीसरे आर एस राठौर जी। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। अगला जो प्रश्न है, which state government has launched Jagananna Jeev Kranti scheme to distribute two thousand two lakh forty nine thousand one hundred fifty one sheep and goat to the beneficiaries of Cheyutha and Aasara scheme. देखिए किस राज्य सरकार ने 2,49,151 भेड़ और बकरी को वितरित करने के लिए जगन्नाथ जीवन सेवा योजना शुरू की है जो कि चेउथा और आसरा योजना के लाभार्थियों को दी जाएगी। तो राइट आंसर इसका जो बनता है वो स्टेट है आपका आंध्र प्रदेश। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Uttar Pradesh chief minister Yogi Adityanath has inaugurated the Kailash Mansarovar Bhawan built at a cost of 132 crore in which cities. यानी कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने किस शहर में 132 करोड़ रुपए की लागत से बने कैलाश मानसरोवर, अ, भवन का उद्घाटन किया है दोस्तों। तो राइट आंसर इसका जो बनता है वो है आपका गाजियाबाद में। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला जो प्रश्न है, With whom Ankita Raina clinched the women's doubles title in the final of the one lakhs dollar I T F I T F women's tennis tournament in Dubai. यानी किसके साथ अंकिता रैना ने दुबई में एक लाख डॉलर I T F महिला टेनिस टूर्नामेंट के फाइनल में महिला युगल खिताब जीता है दोस्तों। तो राइट आंसर इसका जो बनता है वो है आपका इकाटेरिन गोगोरडेस नाम है इनका, इकाटेरिन गोगोरडेस। ओके, अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is which day is observe as the national energy conservation day, यानी कि राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस किस दिन मनाया जाता है? राइट आंसर बनता है वो है आपका चौदह दिसंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला जो प्रश्न है which which country has become the fourth Arab country to normalise ties with Israel after UAE, Bahrain, Sudan, यानी कि संयुक्त अरब अमीरात, बहरीन, सूडान के बाद इसराइल के साथ संबंधों को सामान्य करने वाला चौथा अरब देश कौन सा देश बना है? राइट आंसर इज मोरक्को। ठीक है, मोरक्को बना है। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महाकवि सुब्रमण्यम भारती भारती की एक सौ अड़तीसवीं जयंती मनाने के लिए वनविल कल्चर सेंटर द्वारा आयोजित अंतर्राष्ट्रीय भारतीय महोत्सव 2020 को संबोधित किया है। 2020 भारतीय पुरस्कार किसने प्राप्त किया है? राइट आंसर इसका जो बनता है फ्रेंड्स वो है आपका सैनी विश्वनाथन जी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला जो प्रश्न है देखिए which day is observe as the UNICEF day, यानी किस दिन को यूनिसेफ दिवस के रूप में मनाया जाता है? राइट आंसर इसका जो बनता है वो है आपका ग्यारह दिसंबर को। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। Who has won the 2020 Abu Dhabi Grand Prix title, यानी किसने 2020 अबू धाबी ग्रैंड प्रिक्स का खिताब जीता है? तो इसका नाम याद रखना है। राइट आंसर है मैक्स वेरल्स पेन। ठीक है, वेरल्स पेन। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न जो है 2022 under 19 men's world cup will be held in which country, यानी कि 2022 अंडर जो 19 पुरुष विश्व कप दिवस किस देश में आयोजित किया जाएगा? तो इसका राइट आंसर जो बनता है वो है आपका वेस्ट इंडीज में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है Mushtaq Ali trophy is related to which sport, यानी कि मुश्ताक अली जो ट्रॉफी है किस खेल से संबंधित है फ्रेंड्स? तो राइट आंसर इसका बनता है वो है आपका क्रिकेट से। नेक्स्ट क्वेश्चन इज किसने खुद कमाओ घर चलाओ नई पहल की घोषणा किया है जिसके तहत वह उन वंचितों को ई रिक्शा प्रदान करेंगे जिन्होंने Corona virus महामारी के दौरान अपनी आजीविका स्रोत खो दिया था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर जो बनता है none other than Sonu Sood ji. ठीक है, जो हमारे एक्टर हैं। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आरबीआई ने मुद्रा नोटों की प्राप्ति, भंडारण और प्रेषण के लिए किस शहर में एक स्वचालित बैंक प्रसंस्करण केंद्र स्थापित करने का निर्णय लिया है? तो इसका राइट आंसर जो बनता है दोस्तों वो है आपका जयपुर, राजस्थान सरकार ने। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न जो है किसने विकासशील देशों के लिए 9 बिलियन डॉलर की Asia Pacific vaccine access facility AP vax पहल की शुरुआत किया है? राइट आंसर इसका जो बनता है वो है आपका ADB, Asian Development Bank. Next question है, देखिए यूनेस्को ने 2021 से बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान के नाम पर रचनात्मक अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में एक अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार शुरू करने का निर्णय लिया है। पचास हज़ार डॉलर का पुरस्कार कितने वर्षों में एक बार दिया जाएगा? तो राइट आंसर इसका जो बढ़ता है वो आपका दो वर्षों में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, who has declared 2021 as international year of creative economy for sustainable development, यानी कि किसने 2021 को सतत विकास के लिए रचनात्मक अर्थव्यवस्था का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया? फ्रेंड्स राइट आंसर इसका बनता है वो है आपका यूनेस्को। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। Next question is Vidya Vachaspati, Vidya Vachaspati Vananji, ठीक है, वनंजय गोविंद गोविंदाचार्य का हाल ही में निधन हो गया है, वो क्या थे? ठीक है, तो देखिए यहाँ पे राइट आंसर बनता है वो एक आपका संस्कृत विद्वान थे, संस्कृत के स्कॉलर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, footballer Paolo Paolo Rossi has passed away recently, he was from which countries. देखिए फुटबॉलर जो थे एक पाओलो रोसी जी का हाल ही में निधन हो गया है, वह किस देश से थे? तो राइट आंसर बनता है वो आपका इटली से थे फ्रेंड्स। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न जो है, इसरो श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र जो है एस डी एस सी के दूसरे लॉन्च पैड से एक संचार उपग्रह C M S zero one launch किया। ठीक है, यह अंतरिक्ष एजेंसी द्वारा लॉन्च किया गया कौन सा संचार उपग्रह था बताना है आपको। तो ये राइट आंसर बनता है, ये है बयालीसवां, ठीक है, फोर्टी सेकेंड। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस जिले में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विग विहगा कोट गांव के पास देश के सबसे बड़े नवीनकरणीय ऊर्जा प्रदान उत्पादन park hybrid renewable energy park की आधारशिला रखी है, जो कि 30 गीगावाट का है? तो राइट आंसर इसका जो बनता है वो डिस्ट्रिक्ट आपका है कुछ गुजरात में, कच्छ जिसको बोलते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस जिले में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सरहद डेयरी अंजार में एक पूरी तरह से स्वचालित दूध प्रसंस्करण और पैकिंग प्लांट की आधारशिला रखी है? तो इस स्टेट्स का जो नाम है वो है आपका फिर से कच्छ गुजरात। ठीक है, अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस जिले में मांडवी में विलवर विलवनीकरण संयंत्र की आधारशिला रखी है? राइट आंसर फिर से बनता है दोस्तों कच्छ गुजरात में। बहुत सारा यहाँ पे <clears throat> आधारशिला रखा गया है, ठीक है ना। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शक्ति विधेयक का उद्देश्य किस राज्य में महिलाओं के खिलाफ अपराधियों पर अंकुश लगाना है? देखिए Shakti will intended to curb crimes against women in which state. Right answer इसका जो बनता है दोस्तों वो है आपका महाराष्ट्र में। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न जो है, किस राज्य सरकार ने 2000 अम्मा मिनी क्लिनिक शुरू किए हैं? प्रत्येक में एक डॉक्टर, एक नर्स और एक सहायक शामिल है। तो राइट आंसर इसका जो बनता है स्टेट है तमिलनाडु, जो कि एक बहुत अच्छा पहल है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। Next question is what is the name of noted wrestler who has won the prestigious Hindi Hind Kesari Hind Kesari title in 1959 has passed away. देखिए उन्नीस सौ उनसठ में प्रतिष्ठित हिंद केसरी का खिताब जीतने वाले प्रतिष्ठित पहलवान का नाम क्या है जिनका निधन हाल ही में हो गया है? तो राइट आंसर इसका बनता है श्रीपति खांचनाले इनका नाम था, ठीक है ना, नाम भी इनका दमदार था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। किस शहर में ओला इलेक्ट्रिक ने दुनिया का सबसे बड़ा इलेक्ट्रिक स्कूटर विनिर्माण संयंत्र स्थापित करने के लिए 2400 करोड़ रुपए यानी कि तीन सौ दो, तीन सौ बीस मिलियन डॉलर की निवेश योजना की घोषणा किया है? तो राइट आंसर इसका जो बनता है दोस्तों वो है आपका होसूर, तमिलनाडु में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Next question is who has recently won the Social Entrepreneur of the Year award instituted by the Swachh Foundations and, uh, Jubilant Bhartiya Foundation. देखिए किसने हाल ही में स्वाब फाउंडेशन और जुबिलेंट भारतीय फाउंडेशन द्वारा स्थापित social inter entrepreneur of the year award जीता है फ्रेंड्स? तो राइट आंसर इसका जो बनता है वो है आपका अशरफ पटेल जी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, देखिए रेटिंग फर्म क्रिसिल ने वित्त वर्ष 2020-21 के लिए भारत के सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि दर कितने रहने का अनुमान लगाया है? राइट आंसर इसका जो बनता है दोस्तों वो है आपका minus seven point seven zero percent. Okay, next question is Garden Reach Ship Builders and Engineers Limited Kolkata में निर्मित पहले प्रोजेक्ट सेवनटीन ए जहाज का नाम क्या है जो लॉन्च किया गया है? राइट आंसर इसका जो बनता है वो है आपका हिमगिरी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो प्रश्न है देखिए who is the MD and CEO of Kotak Mahindra Bank, यानी कि कोटक महिंद्रा बैंक के एमडी और सीईओ कौन है? राइट आंसर बनता है उदय कोटक जी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज किस देश के साथ भारत ने रोड इंफ्रास्ट्रक्चर क्षेत्र में प्रौद्योगिकी की सहयोग पर एक समझौता पर हस्ताक्षर किया है? तो इसका राइट आंसर जो बनता है दोस्तों वो है आपका ऑस्ट्रिया के साथ। Okay, next question is as per देखिए सांख्यिकी एवं कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के तहत राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय के अनुसार नंबर नवंबर में खुदरा महंगाई दर कितना प्रतिशत हो गई है? तो इसका राइट आंसर जो बनता है वो है आपका six point nine three percent. Next question is एसवेयर एक फिटने फिनटेक कंपनी ने कोच्चि में S S money micro ATM सेवा शुरू किया है। इसे किस बैंक के सहयोग से लॉन्च किया गया है? तो राइट आंसर इसका जो बनता है दोस्तों वो है आपका आईसीआईसीआई बैंक के साथ सहयोग से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बैंक ने अपने नए तकनीकी उत्पाद F X for you, F X for you के लॉन्च की लॉन्च की घोषणा किया है? यह उत्पाद अपने पूरे इंटरनेट Banking उपयोगकर्ताओं को विदेशी मुद्रा लेन देन को मूल रूप से संभालने में सक्षम बनाता है। इसका राइट आंसर जो बनता है वो है आपका Canara bank. Next question is, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो एनसीबी जो है भारत और म्यांमार के नशीली दवाओं के दुरुपयोग नियंत्रण की केंद्रीय समिति के बीच ड्रग्स कंट्रोल सहयोग पर भारत म्यांमार द्विपक्षीय बैठक का पांचवा संस्करण आयोजित किया गया है। एनसीबी का मुख्यालय कहाँ है बताना है, तो एनसीबी का मुख्यालय है दोस्तों न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो प्रश्न है कहता है 15 दिसंबर को राष्ट्र ने सरदार वल्लभ भाई पटेल को उनकी कौन सी पुण्यतिथि पर श्रद्धांजलि अर्पित किया है? तो इसका राइट आंसर बनता है सत्रह, सत्तर यानी कि सत्रहवां, ठीक है ना, सत्रहवीं जयंती पर, डेथ एनिवर्सरी पर, सॉरी। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। कहता है कि which digital payment application has been unveiled by the department of post and India post payment bank, यानी कि डाक विभाग और इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने किस नए डिजिटल भुगतान ऐप का अनावरण किया है? इसका राइट आंसर जो बनता है फ्रेंड्स वो है आपका डाक पे के साथ। अगला डाक, अगला प्रश्न है, देखिए अगला प्रश्न है, कौन सा राज्य केंद्र शासित प्रदेश नया साल सोल लोसार मना रहा है? देखिए विच स्टेट या union territory is celebrating new year Losar, तो इसका राइट आंसर बनता है वो है आपका लद्दाख। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the name of the eminent aerospace scientist who has passed away recently. देखिए प्रख्यात एरोस्पेस वैज्ञानिक का नाम क्या है जिनका हाल ही में निधन हो गया फ्रेंड्स? तो राइट आंसर इसका बनता है वो है आपका road, road dam Narasimha ji, road dam Narasimha ji नाम है इनका। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने द शौर्य अनवाउंड पुस्तक का विमोचन किया है, इसके लेखक कौन है? तो इसके दो लेखक हैं फ्रेंड्स, एक है नीतू और नाम है उनका, और दूसरा जो लेखक हैं एम, एम दिनकरन, ठीक है, नीतू एंड एम दिनकरन जो दो लेखक इसके बनते हैं। तो अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2023 एफ आई एच पुरुष हॉकी विश्व कप की मेजबानी किस देश में की जाएगी? राइट आंसर बनता है वो है आपका इंडिया में। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Which state government has officially rolled out free crop insurance scheme for the farmers? यानी किस राज्य सरकार ने किसानों के लिए आधिकारिक तौर पर फ्री क्रॉप इंश्योरेंस योजना शुरू किया है? राइट आंसर इसका बनता है वो आपका आंध्र प्रदेश में। अगला प्रश्न की ओर बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, International Union for Conservation of Nature Asia, Asia, अ, क्षेत्रीय कार्यालय ने किसको एशिया के लिए गोल्डमैन पर्यावरणीय पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया है फ्रेंड? तो राइट आंसर इसका जो बनता है वो है आपका पॉल सिंटवा जी को। ओके, पॉल सिंटवा। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने वित्तीय स्थिरता और विकास परिषद की 23वीं बैठक की अध्यक्षता की है। वह किस राज्य से राज्यसभा सांसद हैं? तो राइट आंसर बनता है वो है आपका कर्नाटक से। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Next question is Vijay Diwas is commemorated on which day in India? यानी कि विजय दिवस भारत में किस दिन मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर बनता है दोस्तों वो है आपका 16 दिसंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो प्रश्न है, देखिए केरल स्टार्टअप मिशन के तहत इवार सॉफ्ट सॉफ्टेक ने किस बैंक के साथ मिलकर एक प्रीपेड कार्ड लॉन्च किया है? तो इसका राइट आंसर बनता है वो है आपका यस बैंक के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, गोवा में गोवा शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा डिजाइन और निर्मित भारतीय तट रक्षक जहाज जिसका नाम है सुजीत को कमीशन किया गया है। आईसीजी का मुख्यालय आपको बताना है कहाँ है? तो इसका राइट आंसर बनता है दोस्तों न्यू दिल्ली में। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न जो है, What is the name of Indian Coast Guard interceptor boat built by the Larsen and Toubro has been commissioned at Hazira in Gujarat? देखिए गुजरात में हजीरा में लार्सन एंड टुब्रो द्वारा निर्मित India Indian Coast Guard interceptor boat का नाम क्या है जिसका जलावरण, जलावरण किया गया है? तो देखिए राइट, राइट आंसर इसका जो बनता है वो है आपका सी फोर फिफ्टी फोर। देखिए सी फोर फिफ्टी फोर नाम है इसका। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। Next question is which country will host the 2030 Asian game? देखिए 2023 एशियाई खेलों की मेजबानी कौन सा देश करेगा? इसका नाम याद रखना है कतर, कतर करने वाला है। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which country will host the 2034 Asian Games? यानी कि 2034 के एशियाई खेलों की मेजबानी कौन सा देश करेगा? इसका राइट आंसर बनता है सऊदी अरबिया। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, which country will host the qualify, uh, qualifiers of the 2023 ODI World Cup? देखिए कौन सा देश 2023 एक दिवसीय विश्व कप के क्वालिफायर की मेजबानी करेगा? इसका राइट आंसर जो बनता है वो है आपका जिम्बाब्वे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार 2020 मानव विकास सूचकांक में भारत एक सौ नवासी देशों में 131 में स्थान पर है। किस देश ने टॉप किया है? तो राइट आंसर इसका बनता है वो है आपका नॉर्वे। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसको एशियाई पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन के उपाध्यक्ष के रूप में चुना गया है, जो दुनिया में सबसे बड़े प्रसारण संगठनों में से एक है? तो इसका राइट आंसर जो बनता है फ्रेंड्स वो है आपका शशि शेखर वेमपाती जी। ओके, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, भारतीय अमेरिकी यूएस वायुसेना के कर्नल का नाम क्या है जिनको नासा द्वारा इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के लिए स्पेस एक्स क्रू थ्री मिशन के कमांडर के रूप में चुना गया है? इनका राइट आंसर जो बनता है वो है आपका राजा चारी जी। ठीक है, इनका नाम है राजा चारी। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काइली जेनर ने 590 मिलियन अमेरिकी डॉलर की कमाई के साथ सबसे अधिक भुगतान की जाने वाली हस्तियों के फोर्ब्स 2020 सूची में शीर्ष स्थान हासिल किया है, वह किस देश का है? तो राइट आंसर बनता है दोस्तों वह है आपका अमेरिका के। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अपनी हालिया इको प्रैप प्रैप रिपोर्ट में भारत के विकास का अनुमान बढ़ाकर वित्त वर्ष 2021 के लिए कितने प्रतिशत किया है, जो कि पहले माइनस दस दशमलव नौ प्रतिशत था। तो राइट आंसर इसका बनता है दोस्तों वो कर दिया है माइनस सेवन पॉइंट फोर प्रतिशत। ठीक है, माइनस सेवन पॉइंट फोर परसेंट। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, देखिए S and P global ratings ने वित्त वर्ष 2020-21 के लिए जारी भारत की जीडीपी वृद्धि के अपने पूर्वानुमान माइनस नौ प्रतिशत को संशोधित कर करके बढ़ा करके माइनस सेवन पॉइंट सेवन कर दिया है। यह किस देश की क्रेडिट एजेंसी रेटिंग एजेंसी है? तो राइट आंसर इसका जो बनता है यह है आपका अमेरिकन। ठीक है, अमेरिका का। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, former test allrounder Eric Freeman has passed away, he was from which country. देखिए पूर्व टेस्ट जो ऑलराउंडर एरिक फ्रीमैन जो थे उन्हीं का हाल ही में निधन हो गया है, वह किस देश से थे? तो राइट आंसर बनता है वो आपका ऑस्ट्रिया से थे, ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, ओके नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसको एस इंस्टीट्यूट ऑफ डायरेक्टर्स द्वारा इस्पात क्षेत्र में वर्ष 2020 के लिए प्रतिष्ठित गोल्डन पीकॉक पर्यावरण प्रबंधन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? दोस्तों राइट आंसर बनता है वो है आपका SAIL, S A I L, SAIL. अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, India has pledged a sum of how much to how much rupees to the world anti doping agency वाडा जिसको बोलते हैं, towards the global agency scientific research budget. देखिए भारत ने विश्व एंटी डोपिंग एजेंसी के वैश्विक शोध बजट में कितने रुपयों का योगदान दिया है? तो राइट आंसर इसका जो बनता है दोस्तों वो है आपका वन मिलियन डॉलर का। ओके, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the chairman of the National Highways Authority of India N H A I, यानी कि कौन भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के अध्यक्ष बना है? तो राइट आंसर जो बनता है दोस्तों वो है आपका सुखवीर सिंह संधू जी। ठीक है, नाम याद रखना है, इंपॉर्टेंट बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। री मैनेजिंग, रीमैनेजिंग ह्यूमन मोबिलिटी अंतर्राष्ट्रीय प्रवासियों दिवस का विषय रहा है, यह किस दिन मनाया जाता है? तो राइट आंसर इसका बनते हुए आपका 18 दिसंबर को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय नौसेना और इंडोनेशियाई नौसेना के बीच भारत इंडोनेशिया समन्वित गश्ती का कौन सा संस्करण आयोजित हुआ है? इसका राइट आंसर जो बनता है दोस्तों वो है आपका थर्टी फिफ्थ, यानी कि पैंतीसवां। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने श्रम और कर्मचारी राज्य बीमा विभाग की 22 ऑनलाइन सेवाओं के साथ परिश्रम एक पोर्टल लॉन्च किया है दोस्तों? इसका राइट आंसर जो बनता है वो है आपका ओडिशा गवर्नमेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न जो है, which state government will launch a special programmes Kisan Kalyan Mission to double the income of the farmers. देखिए कौन सी राज्य सरकार किसानों की आय को दोगुना करने के लिए एक विशेष कार्यक्रम किसान कल्याण मिशन शुरू करेगी? इसका राइट आंसर जो बनता है वो है आपका उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने भारत को अगले साल जी सेवन शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए आमंत्रित किया है, यह कौन सा, कौन सा संस्करण होने वाला है? तो इसका राइट आंसर बनता है यह है आपका फोर्टी सिक्स्थ, यानी कि छियालीसवां। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने ब्रिटिश काउंसिल के साथ उच्च शिक्षा में द्विपक्षीय सहयोग को आगे बढ़ाने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है दोस्तों? इसका राइट आंसर जो बनता है फ्रेंड्स वो है आपका कर्नाटक ने। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए ई एस ए एफ लघु वित्त बैंक ने ऊर्जा और पर्यावरण फाउंडेशन द्वारा आयोजित ग्लोबल सस्टेनेबिलिटी अवार्ड 2020 जीता है। ई एस ए एफ का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका राइट आंसर जो बनता है फ्रेंड्स वो है आपका थ्रिशूर केरल में। ओके, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन बहुत बड़ा है, समझते हैं, हिंदी पढ़ता हूँ मैं सिर्फ। विश्व बैंक ने टिकाऊ उत्पादन प्रणालियों को विकास करने के लिए कितनी राशि स्वीकृत की है गई है, जो कि छत्तीसगढ़ के दूर दराज के क्षेत्रों में आदिवासी परिवारों को विविध और पौष्टिक भोजन के वर्ष दर वर्ष उत्पादन का अभ्यास करने की अनुमति दिया है। तो इसका अमाउंट याद रखना है, जो कि अमाउंट है वन हंड्रेड मिलियन डॉलर की। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे स्क्रीन पे देखिए, आईएसओ गुणवत्ता प्रबंधक मानक प्रमाणन प्राप्त करने वाला नेहरू जूलॉजिकल पार्क भारत में पहला बन गया है। यह किस राज्य में है दोस्तों? तो राइट आंसर इसका जो बनता है यह है आपका तेलंगाना में Nehru zoological park. Okay, next question की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिकी अमेरिकी राजकोष ने भारत को अपनी मुद्रा मैनिपुलेटर वॉच लिस्ट में रखा है। वियतनाम और स्विट्जरलैंड को मुद्रा मैनिपुलेटर के रूप में लेबल किया जा गया है। अन्य दो देशों का नाम क्या है जिन्होंने हाल ही में वॉच लिस्ट में शामिल किया गया है? तो इसका राइट आंसर है दो है देश हैं। देखिए, पहला तो है आपका ताइवान, दूसरा है थाईलैंड, ठीक ना, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए, लूसी ब्रोंज ने फीफा सर्वश्रेष्ठ महिला खिला खिलाड़ी का पुरस्कार जीता है, वह किस देश से हैं? तो वो आपकी इंग्लैंड की हो जाती है, ठीक है, इंग्लैंड से है। Next question is Robert Robert Lewandowski has won the FIFA best man player award, he is from which country? देखिए, रॉबर्ट लेवांडोस्की ने फीफा सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिला, खिलाड़ी का पुरस्कार जीत लिया है, वह किस देश से हैं? तो वो है आपका पोलैंड से, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन जिसको इसरो बोलते हैं द्वारा बेंगलुरु में पिन पिन्या के अपने I S track ice track परिसर में एक समर्पित अंतरिक्ष परिस्थिति संबंधी जागरूकता जिसको बोलते हैं स्पेस सिचुएशनल अवेयरनेस नियंत्रण केंद्र स्थापित किया है गया है। इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है दोस्तों, देखिए नेत्र नाम है इसका, ठीक है, क्या है? नेत्र नाम है, इसरो द्वारा <clears throat> लॉन्च किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के लिए एडीबी के साथ भारत सरकार ने ग्रामीण बिजली वितरण नेटवर्क उन्नत करने के लिए 300 मिलियन डॉलर के ऋण पर हस्ताक्षर किया है? तो इसका राइट आंसर बनता है उत्तर प्रदेश के लिए। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला जो प्रश्न है देखिए, किस बैंक के साथ भारत सरकार ने त्रिपुरा में बुनियादी ढांचा विकास परियोजनाओं की तैयारी किया है? फोर पॉइंट इक्कीस मिलियन डॉलर की परियोजना तत्परता वित्त पोषण सुविधा पर हस्ताक्षर किया है। तो इसका राइट आंसर बनता है वो बैंक है आपका ADB, Asian Development Bank. Next question की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के साथ भारत ने हरियाणा के गुरुग्राम ने में National Institute of Solar Energy के परिसर में बिजली क्षेत्र में कौशल विकास के लिए पहला उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया है? इसका जो राइट आंसर बनता है दोस्तों वो है आपका फ्रांस, फ्रांस के साथ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले प्रश्न की बात करें, देखिए गोवा मुक्ति दिवस किस दिवस, किस दिन मनाया जाता है? इसका राइट आंसर बनता है वो है आपका 19 दिसंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है international human solidarity day is observed on which day, यानी किस दिन अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस मनाया जाता है फ्रेंड्स? तो वो है राइट आंसर आपका बीस दिसंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय उद्योग परिसंघ द्वारा अपने विघन विघटनकारी नवाचारों के लिए किस आईआईटी को the most innovative institute of the year घोषित किया गया है? तो इस आईआईटी का नाम है वो देखिए आईआईटी मद्रास, ठीक है, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न जो है, किसको नवाचार को बढ़ावा देने के लिए Indo Israel chambers of commerce द्वारा global visionary of sustainable business business and peace पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इसका राइट आंसर जो बनता है वो है आपका रतन टाटा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, Mohammad Amir has launch the retirement from international cricket, he is from which country? देखिए मोहम्मद आमिर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के से संन्यास ले लिया दोस्तों, ठीक है, लेने की घोषणा किया है, वह किस देश से है? तो राइट आंसर इसका बनता है वो है आपका पाकिस्तान से। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, उत्तर प्रदेश के जेवर में बन रहे बन रहे ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट को नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नाम दिया गया है। हवाई अड्डे का लोगो उत्तर प्रदेश के राज पक्षी को दर्शाता है और इसका नाम क्या है? तो राइट आंसर इसका जो बनता है वो है आपका सारस क्रेन, यहाँ का राष्ट्रीय पक्षी है, राजकीय पक्षी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। IT firms Capgemini, IT firm Capgemini और सार्थक एजुकेशनल ट्रस्ट ने एस ऐप लॉन्च करने की घोषणा किया है, जिसका उद्देश्य भारत में 10 करोड़ विकलांगों लोगों को सशक्त बनाना है। ऐप का नाम क्या है? तो राइट आंसर इसका बनता है, इसका नाम है कैप सारथी, ठीक है, कैप सारथी नाम याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पे, कहता है स्नैपडील ने national payments corporation of India के साथ साझेदारी की है ताकि खा खरीदारों को खरीदारों को उनके आदेशों में स्वीकार करने के समय क्यूआर आधारित डिजिटल भुगतान करने की अनुमति मिल सके। एनपीसीआई का मुख्यालय कहाँ है फ्रेंड्स? तो इसका राइट आंसर बनता ही है आपका मुंबई में। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, ये लास्ट प्रश्न था, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हुए इन्फॉर्मेशन आपको देना चाहेंगे, अगर हमारे सोशल मीडिया अकाउंट से आप जुड़ना चाहते हैं फ्रेंड्स तो इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहां से आप डायरेक्ट जुड़ सकते हैं। हमारा एक वेबसाइट भी, उसे आप विजिट करें और वहां से आपको स्टडी मटेरियल्स मिल जाएंगे। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। चलिए मिलते हैं अगले अपडेट्स में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।